Welcome Suppliers! मीशो पर How to Avoid Common Mistakes पर बनाए गए इस विडियो में आपका स्वागत है. एक सफल ओनलाइन बिजनस चलाने के लिए अपने ओर्डर को एफेक्टिव तरीके से प्रोसेस करना और ओर्डर को पूरा करना महत्वपून है. ओर्डर को समय पर पूरा करने का मतलब है मीशो आप पर ज्यादा विजिबिलिटी, ज्यादा सांटसफाइड कस्टमर्ज और बहतर सेल्स परफॉर्मन्स. ये सभी फाक्टर ज्यादा ओर्डर की ओर ले जाते हैं. ओर्डर को प्रोसेस करते समय आप कुछ महत्वपून स्टेप्स को मिस कर सकते हैं, जो आपके ओनलाइन बिजनस पर इफेक्ट आल सकते हैं, जिसकी वजह से डिड़क्शन्स या आपका अकाउंट भी डियाक्टिवेट हो सकता है. आए इन में से कुछ कॉमन मिस्टेक्स का पता लगाते हैं और देखते हैं कि उनसे कैसे बचा जा सकता है. 1. Expected Dispatch Date को अंदेखा करना Customers को Satisfied करने के लिए Expected Dispatch Date को पूरा करना जरूरी है जो आपको अपने Operational Performance को Optimize करने में मदद करता है Expected Dispatch Date को अंदेखा करने का मतलब है A. Customers से Negative Feedback B. Order Cancel होने का रिस्क बढ़ जाता है C. RTO की ज्यादा संभावनाए यदि Dispatch Date को लगातार अंदेखा किया जाता है तो आपका अकाउंट होल्ड पर रख दिया जाएगा या Temporary Deactivate कर दिया जाएगा इसलिए Ensure करें कि आपके Order Expected Dispatch Date से पहले या उसी दिन भेज दिये गए है Date पता लगाने के लिए Supplier Panel के Order Section में Expected Dispatch Date देखी आप Breaching Soon Filter का उपयोग यह देखने के लिए भी कर सकती है कि किन Orders को Urgent Dispatch करने की आवशकता है 2. सुभा 11 बजे के बाद Label डाउनलोड करें Label और Manifest डाउनलोड करना आपके Logistics Partners को बताता है कि आपके Shipments पिक करने के लिए तयार है यदि आप उसी दिन अपने पिकप चाहते हैं तो आपको सुभा 11 बजे से पहले Label डाउनलोड करना होगा यदि लेबल को सुभा 11 बजे के बाद डाउनलोड किया जाता है तो पिकप अगले दिन के लिए शडियूल किया जाएगा 3. Order Dispatch के लिए तयार होने से पहले Shipment Label डाउनलोड करी केवल उनहीं Shipment के लिए सुभा 11 बजे से पहले Label डाउनलोड करी जिन्हें उस दिन Pack और Dispatch किया जा सकता है यदि Logistic Partner के आने से पहले Shipment तयार नहीं किया जा सकता है तो हम आपको सुभा 11 बजे के बाद ही Label डाउनलोड करने की सलाह देती है अपनी Delivery Capacity से अधिक Label डाउनलोड करने से आपका अकाउंट होल्ड पर रखा जा सकता है 4. Dispatch के दौरान Order Manifest पर Pickup Boy का नाम, Pickup की तारीक, Ship किये गए आइटन की गिंती और Delivery Partner के Signature Record नहीं करना Order Manifest Pickup Agentों को Shipment Handover करने का एक मात्र प्रूफ है एक Common Mistake जो Shipping या Scanning प्रक्रिया में Dispute होने पर Problem Create करती है वह है, Pickup Agent से Signature लेने के लिए Shipping Manifest को Print नहीं करना आपके Order के लिए Product Manifest की एक Signed Copy के साथ Shipping और Scanning Queries को Effectively Solve किया जा सकता है आप Order सेक्षिन में Ready to Ship टाब से Manifest Download कर सकती है Multiple Order चूज करें जिनहें आप भेजना चाहते हैं और Download Manifest बटन पर क्लिक करें 5. अपने कैटलोग में अपने पास से ज्यादा Inventory आड़ करना यह कई Suppliers द्वारा की गई एक बहुत ही Common Mistake है जहां वेवास्तव में उनके पास Available Inventory की तुल्ना में अधिक Inventory अपडेट करते हैं प्रॉबलम तब शुरू होती है जब आपको अपनी Inventory Count से बड़े Order मिलते हैं जिनहें आपको पूरा करना होता है उदाहरण के लिए यदि आपकी Actual Inventory में 10 आइटम हैं लेकिन Supplier Panel में 30 आइटम अड़ किये गए हैं तो सब्भावना है कि आपके द्वारा अड़ किये गए 30 आइटमों के Base पर आपको 10 आइटम से अधिक Orders मिलेंगे हमने ऐसे ओडर भी देखी हैं जिनें Inventory की कमी के कारण पूरा नहीं किया जा सका है ज्यादा तर ऐसे ओडर कैंसल हो जाते हैं और यह आपके अकाउंट को Deactivate करने का रिस्क भी बढ़ा सकती है क्रिपिया Inventory Count को हमेशा इमानदारी और सावधानी से अपडेट करें आप Supplier Panel के माध्यम से अपनी Inventory को Cross Check और अपडेट कर सकते हैं Inventory सेक्शन पर क्लिक करें Inventory Count के साथ Listed Item देखें और इसे अपनी Actual Inventory के साथ अपडेट करें छे, Physical Inventory न होने पर भी आइटम्स को Out of Stock के रूप में मार्क नहीं करना जिन Catalog में कोई Inventory नहीं है उन्हें Out of Stock के रूप में मार्क नहीं करना एक बहुत ही Common Mistake है यह Unwanted Order की ओर ले जाता है और उन Order के Cancel होने पर Customer के Experience पर Impact पड़ता है ऐसे इशू से बचनी के लिए Catalog के Status को Update करना न भूले जो Stock में नहीं है आप अपनी Supplier Admin Panel के Inventory सेक्षिन में उनका Status Update कर सकते हैं Stock में न होने वाले आइटम्स के लिए क्रपिया Inventory को Zero पर Update करें उपर बताये गए सुझावों का पालन करने से आपको अपने बिजनस को बहतर ढंग से मैनज करने में मदद मिलेगी और आपके Customers के Experience पर Positive Impact पड़ेगा और इसलिए आपकी Sales और Profit भी बढ़ेगा BeShow पर Happy Selling अगर आपको ये वीडियो मददगार लगा हो तो हिट करें सब्सक्राइब बटन पर हमारे YouTube चानल पर